हम लोग पढ़ने वाले हैं festival, diversity in festival and dance. Okay, मतलब कि जो हमारे इंडिया में अलग-अलग फेस्टिवल्स होते हैं, अलग-अलग dance होते हैं, अलग-अलग तरह का, तो सारा डिटेल्स इसमें दिया हुआ है। ये आपका chapter 9 हुआ और Class 3 की वीडियो है सोशल स्टडीज़। सो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए और क्वेश्चन आंसर के लिए आप मेरा व्हाट्सअप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ होगा। ओके, तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमारे इंडिया में अलग-अलग तरह का फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है और हम लोग जानते हैं कि जो हमारे इंडिया है एक तरह से यूनाइटेड है और ऐसे अदर कंट्रीज़ में हमारे इंडिया का यही खूबसूरती है कि जो दूसरे कंट्रीज़ में हमको देखने को ये नहीं मिलते। यहाँ पे सभी धर्म के लोग रहते हैं और सभी तरह का फेस्टिवल सभी धर्म के लोग सेलिब्रेट करते हैं, अच्छे से करते हैं, सब मिलजुल कर रहते हैं। ओके, और हम लोग ऐसा करना भी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे हमारे जो फेस्टिवल्स हैं, अलग-अलग फेस्टिवल्स भी देखने को मिलता है, तो सभी का हम लोग यहाँ पे एंजॉय ले पाते हैं, है ना। तो इंडिया का फेस्टिवल को देखते हैं। A festival is a day when the people celebrate an uh, important and joyous event. देखो, फेस्टिवल वो दिन होता है जिसमें लोग सेलिब्रेट करते हैं अपना इम्पोर्टेंट इवेंट को, ठीक है, और जॉय के साथ। कुछ फेस्टिवल्स ऐसे होते हैं कि एक दिन के लिए होते हैं, कुछ फ्यू डेज के लिए, कुछ ज़्यादा दिन तक चलते हैं, है ना। हम लोग फेस्टिवल अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ सेलिब्रेट करते हैं। इंडिया में लगभग जो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं रिलीजियस, हार्वेस्ट और नेशनल फेस्टिवल, तीन तरह का फेस्टिवल को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं इंडिया में। एक आपका रिलीजियस हो गया, दूसरा दूसरा आपका हार्वेस्ट हो गया, तीसरा आपका नेशनल फेस्टिवल। रिलीजियस मतलब कि अलग-अलग धर्म के लोग अलग-अलग तरह का फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं, जैसे दशहरा, दिवाली, छठ, ये सब जो है हिंदू धर्म के लोग सेलिब्रेट करते हैं। ईद हो गया, मुहर्रम हो गया, ये सब लोग मुस्लिम धर्म के लोग सेलिब्रेट करते हैं। सिख हो गया, गुरु नानक पर्व, ये सब फेस्टिवल है जो कि आपका रिलीजियस फेस्टिवल हो गया। हार्वेस्ट फेस्टिवल कहने का मतलब वो चीज़ कि जब कहीं-कहीं ऐसे लोग होते हैं जो कि जिनके जो किसान मेनली होते हैं, उन लोग क्या करते हैं, जब उनका क्रॉप हो जाता है, हार्वेस्ट कर लेते हैं, क्रॉप को कट कर लेते हैं, सारे तरह से अच्छा से हो जाता है उनका फूड, तब जाकर वो एक फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, क्योंकि हम लोग को खाना उन्हीं लोग के थ्रू मिलता है, तो ये फेस्टिवल होना ही चाहिए, सभी को सेलिब्रेट करना चाहिए, क्योंकि अगर खाना नहीं मिलेगा तो हम लोग ज़िंदा कैसे रहेंगे, है ना। तो ये ये फेस्टिवल बहुत इंपॉर्टेंस होते हैं हमारे लिए। और दूसरा आपका नेशनल फेस्टिवल, जो इंडियन सिटीज़न होते हैं, जितने भी लोग इंडिया के हैं, वो नेशनल फेस्टिवल को सेलिब्रेट, जैसे कि 26 जनवरी, 15 अगस्त, ये सब हमारा नेशनल फेस्टिवल हो गए। तो चलिए अभी आते हैं हम लोग रिलीजियस फेस्टिवल पे कि ये एक्चुअल में है क्या। देखो, रिलीजियस फेस्टिवल गुरु नानक पर्व, ये कौन लोग सेलिब्रेट करते हैं? गुरु नानक पर्व ये एक तरह से सिख गुरु, सिख गुरु नाम था जिनका, इन्हीं का बर्थडे का मार्कअप है, इनके नाम से ही गुरु नानक हो गया, सिख गुरु, इन इनका बर्थडे सेलिब्रेट किया जाता है। इसको हम लोग गुरु नानक जयंती के नाम से भी जानते हैं।
It also known as a Guru Nanak Jayanti. People offer prayer. इस दौरान क्या है कि लोग गुरुद्वारा में प्रेयर करते हैं और लंगर्स भी सर्व करते हैं, लोगों के बीच में खाना वगैरह भी देते हैं और बहुत सारे प्लेस पे ये, बहुत सारे प्लेसेस पे ये सेलिब्रेट किया जाता है गुरु नानक पर। नेक्स्ट आपका ईद है, जो कि हम लोग जानते हैं, जो भी मुस्लिम होंगे या जो हिंदू होंगे सभी लोग ईद को जानते हैं अच्छे से, है ना। तो ईद हम लोग क्या करते हैं, सेलिब्रेट किया जाता है। ये हमारा जो रमज़ान चलता है, रमज़ान, ठीक है, रमज़ान भी होता है, रमज़ान भी होता है ना। तो ये उसके बाद लास्ट में जो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, इतना दिन हम लोग भूखे प्यासे ट्वेंटी नाइन डेज रहते हैं, तो थर्टी डेज क्या होता है कि हमारा ईद सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। लोग इस दौरान नया कपड़ा पहनते हैं, मॉस्क्यूज़ों में, मॉस्क्यूज़ में मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जाते हैं, ठीक है। और एल्डर जो होते हैं हमारे घर के बड़े जो होते हैं वो गिफ्ट देते हैं अपने छोटे बच्चे को, ठीक है। सेवैयाँ इस दिन बनते, बहुत सारे डिशेस बनते हैं घर में, वर्मी शैली जो कि सेवैया का ही नाम है, है ना। और इस दौरान मिल्क हो गया, ड्राई फ्रूट्स हो गया, ये प्रिपेयर किया जाता है और अलग-अलग तरह का फूड्स को भी प्रिपेयर किया जाता है और अलग-अलग जगह पे इंडिया में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। और इस दौरान क्या होता है कि जो पुअर पीपल्स होते हैं, जो आ, मतलब उतना अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, जिनके पास खाने पीने का सामान गिफ्ट नहीं होता है, जिनके पास कपड़ा नहीं होते, उनको ये लोग क्या करते हैं, गिफ्ट वगैरह देते हैं। नेक्स्ट है आपका दशहरा और नवरात्रि। दशहरा और नवरात्रि है क्या? देखो दशहरा और नवरात्रि ये बेसिकली हिंदू लोग मनाते हैं और ये सेलिब्रेट किया जाता है लॉर्ड राम, जो राम थे हमारे, ठीक है, जो विक्टोरी हुए थे टेन हेडेड रावण, रावण को मारकर, ठीक है, तो जो जीते थे, तो इसका टेन डे नवरात्रि मनाया जाता है हमारा। और ये जो हिंदू लोग होंगे बेसिकली उन लोग को पता होगा अच्छे से, आप अपने मम्मी पापा से भी इसके बारे में पूछ लीजिएगा, हमसे अच्छा आपके मम्मी पापा ही बता देंगे इसके बारे में कि दशहरा क्यों मनाया जाता है और नवरात्रि होता क्या है, ठीक है। जो फेस्टिवल्स इस दौरान क्या होता है ना कि हमको रिमाइंड करता है कि जो हमारे दुश्मन थे उनको, उनसे कैसे लोग जीते थे, जो हमारे राम थे, है ना, उनसे कैसे जीते थे, और इसीलिए लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं और अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं। इंडिया के हर एक कोने में सेलिब्रेट किया जाता है इसको। और क्या होता है कि उस दौरान शोज़ भी चलाया जाता है, बहुत सारे अलग-अलग शो किया जाता है कि राम जो थे कैसे आ, मतलब बैटल फील्ड में लड़ाई हुआ था और रावण को कैसे हराए थे, ठीक है। तो ये सब भी हमारा किया जाता है, उसका एक शो चलाया जाता है इसी दौरान, मतलब कहीं-कहीं सेलिब्रेट किया जाता है तो शो चलता है टेन डेज तक, ठीक है ना। इफिजीज ऑफ रावण हो गया, और आपका कुंभ कुंभकर्ण हो गया, आप जानते हैं कुंभकर्ण को मेघनाथ हो गया। इस दौरान दशहरा के दौरान इनको जलाया जाता है क्योंकि ये इनके दुश्मन। In eastern parts of the India, eastern part India के अगर ईस्ट पार्ट में जाओगे तो दशहरा को जो सेलिब्रेट किया जाता है victory of Durga over the mighty Maheshwari तो जो ईस्टर्न पार्ट में जो विक्टोरी थे दुर्गा ओवर किसके, माइटी महेश्वरा का, जो बेफलो हेड का एक डेमन थे, मतलब कि जो काव का जो हेड था उसी तरह से दिखता था। ये बिलीव किया जाता है कि नाइन दिन तक जो बैटल फील्ड चला था, जो लड़ाई चला था, वो महिषासुरा को किल्ड किए थे, मारे थे। और जो टेन डे थे वो सेलिब्रेट किया जाता विजयदशमी को, मतलब कि वहाँ पे क्या है कि जो विक्टोरीज हुए थे, जीते थे मार, मारने के बाद महिषासुरा को, तो उनके जीतने की खुशी में जो विजयदशमी को सेलिब्रेट किया जाता है। Nine days before Dussehra celebrate Navratri in Maharashtra. Maharashtra Maharashtra में जो दशहरा से पहले नाइन डेज होता है नवरात्रि सेलिब्रेट किया जाता है। गुजरात हो गया, तमिलनाडु हो गया, बहुत अलग अलग प्लेसेस पे। तमिलनाडु में for nine days Shakti is worship as the as Lakshmi. उस दौरान क्या होता है कि तमिलनाडु में ना, नाइन दिन नाइन डेज शक्ति वर्शिप किया जाता है, पूजा किया जाता है लक्ष्मी का, सरस्वती का, दुर्गा का। अलग अलग तरह का डॉल्स यहाँ पे मॉडल थर्मेटिकली अरेंज किया जाता है और नाइन स्टेप लेडर को, जिसको हम लोग कोलू बोलते हैं, ठीक है, और उस दौरान ये किया जाता है। अब नेक्स्ट आपका दिवाली है, जो कि ये भी हिंदू का ही फेस्टिवल होता है। और ये जो दिवाली इसलिए मनाया जाता है उनके बाद, जैसे दशहरा के बाद दिवाली आता है, तो ये इसलिए कि जो लॉर्ड रामा थे अयोध्या फोर्टीन ईयर्स के बाद वहाँ पे आए हुए थे, रिटर्न थे, रिटर्न हुए थे, इसीलिए अपना घर को क्या करते हैं, सजाते हैं दिया और लाइट से, और नया नया क्लोथ्स पहनते हैं, और लोग गिफ्ट भी एक्सचेंज करते हैं आपस में अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स से। और दिवाली में एक तरह से हमारा फेस्टिवल ऑफ लाइट है, दिवाली हमारा फेस्टिवल ऑफ लाइट होता है। उस दौरान डेकोरेट किया जाता है क्योंकि राम लौटे थे अयोध्या में, है ना, जीतने के बाद। क्रिसमस की बात करें, जो कि अभी हमारा क्रिसमस आने वाला है, हम लोग का दिसंबर का ही मंथ चल रहा है, ट्वेंटी फाइव दिसंबर को हर एक साल में जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था, इनके बर्थडे एक तरह से बर्थडे सेलिब्रेट किया जाता है। इस दौरान लोग अपने घर को डेकोरेट करते हैं, क्रिसमस ट्रीज बनाया जाता है, उसको स्टार हो गया, फ्रिल हो गया, टॉयज हो गया, गिफ्ट्स हो गया, ये सबसे सजाते हैं। लोग कैंडल लाइट जलाते हैं और गाना भी गाते हैं कोरल्स चर्च में। इवनिंग क्रिसमस इव के गिफ्ट हो गया, कार्ड्स हो गया, केक वगैरह शेयर करते हैं अपने फैमिली फ्रेंड मेंबर्स से। हम लोग भी अपना बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं तो केक वगैरह ही कट करते हैं। तो ये क्रिसमस में भी जो हमारे जीसस क्राइस्ट थे उनका बर्थडे सेलिब्रेट किया जाता है, तो एज इट इज़ यहाँ भी उसी तरह सेलिब्रेट किया जाता है। The day when Jesus Christ was crucified is called the Good Friday. और जो उस दिन जो आ, ऐसा डे जिस दिन जीसस क्राइस्ट जो क्रूसीफाइड हुए थे, उसी को हम लोग गुड फ्राइडे के नाम से जानते हैं। ये भी हमारा मॉर्निंग होता है, ठीक है। ये बिलीव किया जाता है जीसस क्राइस्ट थे मतलब अपने टू डे मतलब दो दिन के बाद अपने लाइफ में वापस आए थे। This day is celebrated as Easter, इस डे सेलिब्रेट किया जाता है ईस्टर के तौर पे।
क्रूसीफाइड कहने का मतलब ये चीज़ कि जो उनको लकड़ी पे इस तरीका से क्रॉस ट्रीज पे ऐसे लटकाया गया था उनको, आप देखे होंगे इसका पिक्चर में, को बाँध कर ऐसे किया गया था, तो उस दिन गुड फ्राइडे के नाम से जाना जाता है। और ये मॉर्निंग का मतलब कि सैड का दिन होता था, लोग इस दिन दुख मतलब दुखी व्यतीत करते हैं क्योंकि ऐसा हुआ था उनके साथ, इसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट आपका है सम मोर फेस्टिवल सेलिब्रेट, और भी इसके अलावा भी फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है हमारे इंडिया में, जैसे कि गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था उसको बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है और उसी उसी मतलब ये फेस्टिवल को बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इस दौरान क्या होता है, लॉर्ड महावीरा का सेलिब्रेट किया जाता है, महावीर जयंती। जो लॉर्ड का महावीरा थे उनको महावीर जयंती के नाम से सेलिब्रेट किया। दूसरा आपका रक्षाबंधन है, ये आप लोग सब जानते होंगे अच्छे से। आपके इस दौरान क्या होता है, सिस्टर अपने भाई के कलाई पे राखी बांधती है। गणेश चतुर्थी सेलिब्रेट किया जाता है, लॉर्ड गणेशा, जो हमारे लॉर्ड गणेशा का जन्म डेट ऑफ बर्थ था, जब जन्म हुआ था तो उसी उसी के खुशी में ये फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाए। ये फेस्टिवल ज़्यादातर स्पेशली महाराष्ट्र में सेलिब्रेट किया जाता है। अब आप हम लोग आ जाते हैं हार्वेस्ट फेस्टिवल के बारे में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हार्वेस्ट फेस्टिवल क्या है। हार्वेस्ट मतलब कि जब लोग क्रॉप मेनली क्या होता है कि इंडिया में जो क्रॉप को कट किया जाता है तो अलग-अलग क्रॉप को कट किया जाता है अलग-अलग पार्ट्स ऑफ इंडियाज़ में, कहीं चावल होता है, कहीं गेहूं होता है, इस तरीका से। तो बैसाखी सेलिब्रेट किया जाता है मेनली पंजाबी लोग के द्वारा, ठीक है, पंजाब में, ठीक है। It is mark of the Sikh new year, मतलब इन लोग सिख जो होते हैं ना, इन लोग का नया साल का बिगनिंग होता है, मतलब उन लोग का शुरुआत होता है न्यू ईयर। जैसे कि हम लोग ये फर्स्ट जनवरी होता है, उसी तरह से इन लोग का शुरुआत होता है न्यू ईयर का। अब हम बात करते हैं पोंगल की, तो पोंगल ये तमिलनाडु में जनवरी में सेलिब्रेट किया जाता है। इस दौरान लोग राइस बनाते हैं और जैगरी मतलब गुड़ के साथ और दूध के साथ इस दिन उन लोग खाते हैं। और ये सन को और रैन को हो गया, बारिश हो गया आपका, फिर फार्म जो एनिमल्स होते हैं वो सबको क्या करते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्हीं के मदद से क्रॉप होता है ना, बारिश के वजह से, सन के वजह से और जो एनिमल्स होते हैं उनके वजह से, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं लोहड़ी की। लोहड़ी भी सेलिब्रेट किया जाता है नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया में जनवरी में ही। ये मेनली क्या होता है, पंजाब में सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ लोग क्या करते हैं कि एक ऐसा जला लेते हैं बीच में बोन फायर और चारों तरफ ये dance करते हैं और इस दौरान पीनट हो गया, मकई हो गया, गुड़ हो गया, ये सब खाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं इसके साथ। नेक्स्ट आपका बिहू है। बिहू फेस्टिवल हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है असम में। इस दौरान भी जब फेस्टिवल क्रॉप कट किया जाता है तब जाकर इसको असम में सेलिब्रेट किया। ओनम सेलिब्रेट किया जाता है केरला में और ये एक राइस हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है। जब राइस कटिंग किया जाता है तब एलिफेंट्स को डेकोरेट किया जाता है और एक बड़ा सा जुलूस निकाला जाता है। बोट रेस भी होता है ओनम के ओनम में, ठीक है। नेक्स्ट आपका नेशनल फेस्टिवल।
नेशनल फेस्टिवल बेसिकली इंडिया के जितने भी लोग हैं, जितने भी इंडिया में लोग रह रहे हैं, उन लोग को सभी लोग सेलिब्रेट करते हैं। इसमें कोई धर्म उनसे रिलेटेड नहीं है, सब ये एक नेशनल फेस्टिवल होता है क्योंकि हम लोग इंडिया के सिटीजन हैं तो हम लोग को सभी को ये फेस्टिवल को सेलिब्रेट करना है। जैसे independence day है, आप लोग सभी के स्कूल्स में भी होते हैं, सभी जगह इसको सेलिब्रेट किया जाता है पूरे इंडिया के हर एक कोना में, ठीक है। independence day हम लोग हर एक साल 15 अगस्त को सेलिब्रेट करते हैं। इस दिन लोग क्या करते हैं कि हम लोग फ्रीडम फाइटर्स, जो ब्रिटिश रूल था, अंग्रेजों का जो शासन था, उससे हम लोग जीते थे, हमारे इंडिया अलग हुआ था, ठीक है। और ये हमारे उस दौरान क्या था कि दो, दो सौ साल तक क्या रहा कि ब्रिटिश के अंडर में हम लोग खटते थे। उस दौरान किसी भी तरह कोई अथी नहीं था, हम लोग बहुत ज़्यादा दिक्कत में थे, ठीक है। तो हम लोग उन लोग से आज़ाद हुए, उन लोग से जीते, तो इसीलिए हम पूरे कंट्री में इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है, नेशनल फ्लैग को होस्ट किया जाता है, फहराया जाता है और ये कोई इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट प्लेस पे और बिल्डिंग्स पे, ठीक है। जो मेन इवेंट होता है हमारे ज़्यादातर रेड फोर्ट दिल्ली में ज़्यादा यहाँ पे मेन इवेंट होता है रेड फोर्ट में। दिल्ली का जो रेड फोर्ट है, लाल किला है वहाँ पे, क्योंकि इंडिया का जो प्राइम मिनिस्टर है हमारे, वो क्या करते हैं, नेशनल फ्लैग्स को अनफर्ल्स करते हैं, नेशनल फ्लैग्स को वही वहाँ पे होस्टिंग होस्ट करते हैं, है ना। आ, इंडिया के लोग भी वहाँ पे बहुत सारे आते हैं और इस दिन क्या करते हैं कि हमारे जो ग्रेट फ्रीडम फाइटर्स है, जो उन लोग से अंग्रेज़ों से लड़कर हमारे लिए बलिदान हो गए, बलिदान दे दिए, आ, मर गए, ठीक है, और अपना लाइफ को मतलब कि हमारे कंट्री को आज़ाद करवाने में जान दे दिए, तो उन लोग को याद किया जाता है। दूसरा आपका republic day है। ये republic day आपका 26 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, जो कि नेक्स्ट मंथ में हम लोग सेलिब्रेट करेंगे इसको। इस दिन क्या होता है ना कि 1950, जैसे कि हमारा 1947 में देश क्या हुआ था, आज़ाद हुआ था, ठीक है। उसके बाद थ्री इयर्स के बाद हमारे क्या होता है, संविधान लागू हुआ था। जैसे कि इंडिया में आ, होने के बाद, इंडिपेंडेंस होने के बाद क्या होता है कि रूल नियम्स होंगे, कुछ ना कुछ होंगे रूल नियम्स की आपको इस रूल से चलना है, ये रूल से चलना है। तो वही चीज़ हमारा जो लागू हुआ था इंडिया में, इसी दिन पास हुआ था, ठीक है। republic day में लोग पैरेड्स करते हैं और हर एक कैपिटल्स स्टेट्स में ये पैरेड किया जाता है। और मेन पैरेड जो होता है राजपथ दिल्ली में होता है, जो कि इंडिया का जो प्रेसिडेंट्स हैं उनको सैल्यूट सैल्यूट देते हैं पैरेड्स में, ठीक है। बहुत सारे जो सोल्जर ब्रेवरी अवार्ड्स मेडल्स लेते हैं इस दिन प्रेसिडेंट इंडिया के इंडिया के प्रेसिडेंट्स के द्वारा जो भी हमारे सोल्जर्स हैं अभी, जो ब्रेव ब्रेव सोल्जर हैं, बहादुर हैं, उनको अवार्ड दिया जाता है। डिफेंस हो गया, पेन हो गया। अलग अलग स्टेट में कलरफुल प्रोग्राम भी होता है, लोग सिंग dance करते हैं, बच्चे छोटे छोटे बच्चे पार्ट्स पार्टिसिपेट करते हैं पैरेड में, ठीक है।
तो इसलिए ये सब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। मतलब इस दिन क्या हुआ था कि हमारा इंडिया रिपब्लिक हुआ था और गवर्नमेंट का पावर पास्ट हुआ था और गवर्नमेंट के द्वारा हमारे इंडिया को चलाया जाता है, इसीलिए ये हम लोग सेलिब्रेट। दूसरा आपका गांधी जयंती। गांधी जयंती 2 अक्टूबर को ही मनाई जाती है। ये भी हमारे नेशनल फेस्टिवल में आ जाते हैं, क्योंकि अब गांधी जी के बारे में जान रहे हो। बहुत सारे लोग प्रेयर करते हैं, फ्लावर्स देते हैं महात्मा गांधी के समाधि पे, उनका समाधि पे जहाँ उनका मतलब जले थे वो, है ना। राजघाट में महात्मा गांधी को हम लोग फादर ऑफ our nation के नाम से भी जानते हैं। ये बहुत आ, मतलब आज़ाद करवाने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है इंडिया को फ्रीडम का आज़ादी दिलवाने में। अब इंडिया के dance के बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि इंडिया में बहुत सारे अलग अलग तरह के dance किए जाते हैं, अलग अलग तरह का, जैसे क्लासिकल हो गया, फोक हो गया, अलग अलग कथक हो गया जो कि नॉर्थ इंडिया में हो जाता है। नॉर्थ इंडिया में क्या है, उड़ीसी, मणिपुरी ईस्ट इंडिया से, कुचिपुड़ी, मोहिनी मोहिनीअट्टम हो गया, भरा भारतनाट्यम हो गया साउथ इंडिया से। ये सब क्लासिकल dance है इंडिया का, ठीक है। कुछ क्लासिकल dance है जो कि आपको यहाँ पे दिखाई रहा होगा, कथक है, उड़ीसी है, मोहिनीअट्टम है, फिर डांडिया हो गया, छाव हो गया, लावानी हो गया। ये सब जो dance है ना हमारे इंडिया का dance है। इतने लोग यहाँ पे अलग अलग तरह का dance किया जाता है, सभी अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग तरह का dance होते हैं। There are many dance forms which are performed on some religious events, harvest festival और beginning of the new season. देखो बहुत सारे ऐसे dance होते हैं जो कि कुछ रिलीजियस फेस्टिवल्स में सेलिब्रेट किया जाता है, इवेंट्स में सेलिब्रेट किया जाता है, हार्वेस्ट फेस्टिवल में सेलिब्रेट किया जाता है, या नया सीजन जो आ रहा है उसमें उसमें लोग dance करके सेलिब्रेट करते हैं। इस तरह का dance को हम लोग फोक dance बोलते हैं। ज़्यादातर फोक dance परफॉर्म किया जाता है ड्रम, सॉन्ग्स और क्लैप से, है ना। भांगड़ा हो गया, गिद्दा हो गया, गारवा हो गया, डांडिया हो गया, घूमर हो गया, लावनी हो गया, चाव हो गया, करगम हो गया, चिराव हो गया, ये जो बम्बू dance होता है, ठीक है। आ, ये सब मिजोरम का है, dance ऑफ मिजोरम। कुछ फेमस फोक डांसेस होते हैं इंडिया में। तो इस तरीका से dance किया जाता है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो इस तरह का वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो भी फेस्टिवल आपको समझ में नहीं आए होंगे अलग अलग फेस्टिवल के, तो आप अपने मम्मी पापा से प्रॉपर वे से पूछ लीजिए, वो आप क्लियर बता देंगे। ऐसे यहाँ पे समझ में आ गया होगा, लेकिन हम एज अ कभी अब भूल गए तो एग्जैक्ट आप पूछ कर उनसे ले बता सकते हो जो आपके रिलीजियस फेस्टिवल की बात कर रहे हैं ना, ठीक है। तो और अगर क्वेश्चन आंसर के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ होगा व्हाट्सअप का, आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। Bye, take care everybody.